अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो के अंदर शेयर करने वाला हूँ snapchat के ऊपर किस तरह से आप अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं। अगर आपने snapchat प्ले स्टोर से इंस्टॉल किया, आपको समझ नहीं आ रही किस तरह से इस पर अकाउंट क्रिएट किया जाता है, किस तरह से snapchat के ऊपर आईडी बनाई जाती है, तो आज की वीडियो आपके लिए स्पेशली होने वाली है। उससे पहले जल्दी से वीडियो को लाइक करके चैनल को लाजमी से सब्सक्राइब कर दीजिएगा, साथ ही बेल आइकन को भी लाजमी से ऑन कर दीजिएगा, क्योंकि ऐसी यूज़फुल वीडियो मैं इसी चैनल पर लाता रहता हूँ। अब यहाँ पर आपके सामने तीन एक ऑप्शन आ जाएंगे, continue with Google, sign up करें या लॉगिन करें। तो आपने क्या कर लेना है, कंटिन्यू विद गूगल पर क्लिक कर लेना है, ठीक है। सिंपल जैसे मैंने कंटिन्यू विद गूगल पर क्लिक किया, आपके सामने जो आपके जीमेल्स ओपन होके आ जाएंगे। अगर आप किसी के ऊपर भी बनाना चाहते हैं जीमेल के ऊपर, आप उस जीमेल को यहाँ से सिलेक्ट करेंगे। तो मैं यहाँ से जीमेल को सिलेक्ट करके मैंने नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दिया, ठीक है। अब वो कह रहा है जी कि आप इस जीमेल से जाना चाहते हैं जी, कंटिन्यू एट शॉर्ट्स, ठीक है। यहाँ पर मैं, ठीक है जी, यहाँ पर इसी जीमेल से जाना चाहता हूँ, ठीक है। वो जैसे ही मैंने क्लिक किया, अब यहाँ पर आपके सामने ये ऑप्शन आ जाएगा, get started, enable apps permission to make sign up easy, ठीक है। वो कह रहे हैं यहाँ पर आप परमिशन वगैरह देनी है, ठीक है। मैं सिंपल कंटिन्यू करता हूँ। कंटिन्यू करने के बाद अब आपने सामने यहाँ पर परमिशन मांग रहा है, allow snap to access contacts, जो भी आपके कॉन्टैक्ट्स नंबर हैं आपने उसकी परमिशन देनी है, मैंने अलाउ किया। आगे आपके सामने फिर आपकी फ़ोन कॉल्स की, ठीक है, यहाँ पर मैसेजेस की, यहाँ पर मैंने वो सिंपल क्लिक किया, सारी एक्सेस मैंने इन्हें दे दी। आगे जाके आपने क्या करना है, अपनी डेट ऑफ बर्थ जो है आपने सेलेक्ट कर लेनी है। तो मैं यहाँ पर अपनी डेट ऑफ बर्थ जो है सेलेक्ट कर लेता हूँ 2001 और 12, ठीक है। और आपने अपनी मर्ज़ी की जो है वो आपने डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट कर लेनी है। मैंने यहाँ पर अपनी डेट ऑफ बर्थ यहाँ से नीचे से सेलेक्ट कर ली है, ठीक है। ऑटोमेटिकली ऊपर उसने डिटेक्ट कर ली थी, ठीक है। आगे ऊपर वो आपको बता भी रहा है finish creating accounts step one two four, four step होंगे, ठीक है। सिंपल मैं कंटिन्यू करता हूँ, ठीक है। यहाँ पे मैं सिंपल इसे करता हूँ जी कंटिन्यू, मैंने कंटिन्यू किया। अब यहाँ पर देख सकते हैं स्टेप नंबर टू आ गया जी। उसके बाद सिंपल मैं ऐसे कर देता हूँ नेक्स्ट स्टेप, ठीक है। सिंपल सेकंड वाले को भी मैंने नेक्स्ट कर दिया। अब वो कह रहा है जी सेट अप पासवर्ड, आप यहाँ पर अपना पासवर्ड सेट करें, ठीक है। आपने यहाँ पर क्या कर लेना है, अपना पासवर्ड सेट कर लेना है। आगे नीचे वो कह भी रहा है your password should be at least eight characters along, ठीक है। यहाँ पर करेक्टर्स जो होंगे वो आपके एट करेक्टर्स होंगे, ठीक है। अब मैं जल्दी से क्या करता हूँ, अपने पासवर्ड को सेट करता हूँ। तो यहाँ पर मैंने अपने पासवर्ड को सेट कर दिया, ठीक है। सेट करने के बाद मैं सिंपल नीचे कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देता हूँ, ठीक है। जैसे मैंने कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक किया, अब यहाँ पर आपको वो जो नंबर है वो डिटेक्ट कर लेगा, ठीक है। नंबर जो है अ, अगर नहीं आपको देता तो आपने यहाँ पर अपना नंबर टाइप कर लेना है। नीचे उसके बाद क्या कर दूंगा, मैं फिनिश वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दूंगा। मेरे जो है यहाँ पर अब उस नंबर पर देख सकते हैं ओटीपी मुझे देखने को मिल गया है। तो उसने ओटीपी डायरेक्ट जो है मेरा एक्सेस कर लिया था, ठीक है। एक्सेस करने के बाद यहाँ पर नीचे आगे आपको कहेगा ऐड फ्रेंड, अपने ऐड फ्रेंड करने, ठीक है। या आप यहाँ पर कंटिन्यू कर दें, ठीक है। मैं अगर नेक्स्ट कंटिन्यू कर देता हूँ। आगे वो कह रहा है जी आपने फिर से एक्सेस देनी है कैमरे की, ठीक है। मैंने एक्सेस इसे दे देता हूँ, ठीक है। अच्छा, यहाँ पर वो कह रहा है जी आप अपनी डीपी वगैरह जो है वो सिलेक्ट करें। यहाँ पर मैं मेल वाली जो डीपी है, ठीक है, यहाँ पर ये सिलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है।
अच्छा, यहाँ पर मैंने इसके सेंटर में अपना फेस रखा था। फेस रखने के बाद उसने मुझे नीचे कुछ ऑप्शंस दे दिए थे, ठीक है। मैंने ऑप्शन को सिलेक्ट कर लिया। अब यहाँ पर मैं क्या करता हूँ जी, डन डन कर देता हूँ। मैं ऐसे ऐसे ही मैं कहता हूँ यही वाला ठीक है। तो इस तरह से क्या हो जाएगा आपका जो है टर्न ऑन पे मैं क्लिक कर देता हूँ और अलाउ, इसे भी अलाउ कर देता हूँ, ठीक है। आगे आपसे कुछ एक्सेसिबिलिटीज़ मांगेगा, ठीक है। आपने क्या कर देना है, वो अपनी एक्सेसिबिलिटीज़ इन्हें जो है वो प्रोवाइड कर देनी है। उसके बाद मैं सिंपल यहाँ पर जाता हूँ, ठीक है। अब यहाँ पर देख सकते हैं आप snapchat की आपकी आईडी जो है प्रॉपर बन चुकी है। मैं इसकी वॉइस थोड़ी सी कम करता हूँ ताकि कॉपीराइट का इशू ना आए। यहाँ से आप क्या कर सकते हैं, ओके करता हूँ। यहाँ से आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पर देख सकते हैं जो जो लोगों ने जो है वो बनाई हुई है वीडियोस, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ, ठीक है। यहाँ पर भी आपको दे दिया जाएगा। कैमरे पर क्लिक करता हूँ, यहाँ से आप अपनी जो है वो आ, आ, जो भी आप अपनी फ़िल्टर लगा के बनाना चाहते हैं पिक्चर वगैरह वो आप बना सकते हैं, ठीक ठीक है। उसके बाद यहाँ पर आप चैट्स वगैरह अगर करना चाहते हैं अपने फ्रेंड्स को, ठीक है, स्ट्रीट वगैरह भेजना चाहते हैं तो आप यहाँ से ईजिली भेज सकते हैं। ऊपर देख सकते हैं आपको यहाँ पर आपका अकाउंट की जो डीपी होगी वो आपको देखने को मिल जाएगी। यहाँ पर आप क्या कर सकते हैं, सर्च कर सकते हैं। इसके ऊपर एक डेडिकेटेड वीडियो लेकर आऊँगा snapchat को किस तरह से यूज़ किया जाता है। उससे पहले जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ ही बेल आइकन को भी लाजमी से ऑन कर दें ताकि जो नेक्स्ट मेरी वीडियो आए वो आप तक पहुंच सके। तो उम्मीद करता हूं आपको पता चल गया होगा कि snapchat के ऊपर किस तरह से आईडी क्रिएट की जाती है। वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक करके चैनल को लाजमी से सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलता है किसी नेक्स्ट इन्फॉर्मेटिव टॉपिक के अंदर, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। मुझे इजाज़त, सेफ रहें, सिक्योर रहें। अल्लाह हाफिज़।